Hello students, मैंने अपने पिछले लेक्चर में आप लोगों को ब्रिक Masonry के बारे में बताया था, तो वहाँ पर एक टर्म आई थी ब्रिक Masonry Bonds. तो मैंने आपसे वायदा किया था कि मैं अपने अगले लेक्चर में आपको ब्रिक Masonry Bonds के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो आज मैं लेके आया हूँ आपके ब्रिक Masonry बॉन्ड के ऊपर लेक्चर। तो ब्रिक Masonry बॉन्ड जो रहता है यूजुअली एक अरेंजमेंट ऑफ ब्रिक्स कह लीजिए या पैटर्न ऑफ ब्रिक कह लीजिए। ये अरेंजमेंट ऑफ और यह पैटर्न जो है वो एक फिक्स पैटर्न में चलता है और रिपीटेटिव नेचर का रहता है। तो आज के लेक्चर में हम ये समझेंगे ये पैटर्न किस किस प्रकार के रहते हैं और ब्रिक बॉन्ड एक्चुअल में होता क्या है, उसका कंसेप्ट क्या है, राइट। और अलग अलग टाइप के जो भी ब्रिक Bonds हम यूज़ करते हैं उसके बारे में हम लोग समझेंगे और इनकी जो Construction प्रोसेस है वो क्या Construction प्रोसेस है उसके बारे में समझेंगे, राइट। तो जैसा कि मैंने बताया, ब्रिक बॉन्ड is pattern और अरेंजमेंट ऑफ ब्रिक्स। इसके बीच में जो भी जॉइंट्स आते हैं उन जॉइंट्स को हम लोग मोर्टार के साथ फिल करते हैं और जब ये मोर्टार के साथ फिल होने के बाद एक बहुत ही बढ़िया hard mass and durable and long living mass बन जाता है, राइट। तो सबसे पहले हम ले रहे हैं स्ट्रेचर बॉन्ड। स्ट्रेचर बॉन्ड में जो हमारा ब्रिक का इंडियन स्टैंडर्ड ब्रिक का साइज रहता है 19 बाय 9 बाय 9 यानी सेंटीमीटर्स में, या 190 बाय 90 बाय 90 मिलीमीटर्स। तो इसमें जो लॉन्ग फेस रहता है 190 बाय 90, 190 बाय 90 वाला जो फेस रहता है ये सामने रहता है और जो 90 बाय 90 का वो साइड में रहता है। 90 बाय 90 का फेस जो रहता है सामने रहता है और ये बहुत ही वाइडली यूज करने वाला है, बहुत ज़्यादा यूज होता है ये वाला बॉन्ड। और क्योंकि पहले वैसे लोड बियरिंग Walls ज़्यादा बनती थी, आजकल फ्रेम्ड स्ट्रक्चर बन रहा है जिसमें कि पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आरसीसी का रहता है, तो उसमें वॉल की स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती। मतलब Walls जो है हमारी नॉन लोड बियरिंग Walls हो गई है, राइट। तो इसमें हम स्ट्रेचर बॉन्ड बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये जो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है हमारे स्ट्रेचर बॉन्ड का कि बहुत ही सिंपल है और अब सिंपल होने के कारण ये इकोनॉमिकल बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसकी एप्लीकेशन है, जहाँ भी पार्टीशन वॉल हम यूज़ करते हैं वहाँ पर हम स्ट्रेचर बॉन्ड लगाते हैं, जहाँ पर भी अपना गार्डन Walls यूज़ करते हैं वहाँ पर भी हम स्ट्रेचर बॉन्ड यूज़ करते हैं। तो आते हैं अब हम नया बॉन्ड लेते हैं, that is known as header bond. Header bond में हमारा जो 90 मिलीमीटर बाय 90 मिलीमीटर का फेस रहता है, जो सामने का स्क्वायर फेस रहता है वो फ्रंट में रहता है और जो रेक्टेंगुलर फेस है वो साइड में रहता है। तो ये सारा एक पूरा का पूरा अरेंजमेंट जम जाता है आपका। और यूजुअली ये जब आपका दो ब्रिक का वॉल रहता है वहां पर ये यूज करते हैं हेडर बॉन्ड। हेडर बॉन्ड As compare stretcher bond काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और इसको हम लोड बियरिंग में भी यूज़ करते हैं, बट यूजुअली हम इसको लिंटल्स में यूज़ करते हैं या फिर ये आर्चेस वगैरह बनाते हैं Brickwork में, वहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं। तो इसकी एडवांटेजेस यही है कि ये स्ट्रेचर बॉन्ड के कंपैरिजन में ज़्यादा स्ट्रांग रहता है और इसका application arches, lintels, load bearing walls also, right. इसके बाद आता है हमारा इंग्लिश बॉन्ड। इंग्लिश बॉन्ड में हमारा एक कोर्स में तो हेडर बॉन्ड चलता है, फिर दूसरे कोर्स में आपका स्ट्रेचर बॉन्ड चलता है। तो एक हेडर फिर स्ट्रेचर, फिर एक हेडर फिर एक स्ट्रेचर, ऐसे करके ये पूरा का पूरा कोर्स रिपीटेटिव नेचर में आ जाता है। और इसके जो बीच के जॉइंट्स है ऑब्वियसली हम लोग मोटार से फिल करते हैं। ये दो ईंट का या 3 ईंट का, 4 ईंट का, जैसा भी वॉल हो उसमें सब में ये इक्वली एप्लीकेबल है और लोड बियरिंग स्ट्रक्चर्स में भी इसको यूज़ किया जाता है। ये काफ़ी सुंदर दिखता है, अलग अलग अरेंजमेंट आता है, हेडर का अरेंजमेंट अलग आता है, फिर स्ट्रेचर का अरेंजमेंट अलग आता है, तो काफ़ी सुंदर लगता है। इसके बाद जो हमारा एक सबसे सुंदर बॉन्ड है वो है फ्लेमिश बॉन्ड। फ्लेमिश बॉन्ड को डच बॉन्ड भी बोला जाता है और डच बॉन्ड बोलने का रीज़न यही है कि ये वहाँ पर ज़्यादा यूज़ किया जाता था, नीदरलैंड में ज़्यादा यूज़ किया जाता था, डेनमार्क में ज़्यादा यूज़ किया जाता था, इसलिए इसका नाम ये भी पड़ गया। इसमें आपका एक ईंट का तो फेस जो रहता है उसमें स्क्वायर फेस सामने रहता है, फिर दो ईंट का जो है रेक्टेंगुलर फेस सामने रहता है, फिर एक ईंट फेस आपकी जो आ जाती है, फिर स्क्वायर फेस सामने रहता है। इस प्रकार से अल्टरनेट चलता चला जाता है। और फिर इसका जॉइंट कट करने के लिए ऊपर से फिर थोड़ा सा गैप छोड़ के हाफ ब्रिक साइड में लगा के फिर इसको कोर्स को कंप्लीट किया जाता है। इस तरीके से इसका जो पैटर्न है बहुत ही सुंदर बनता है, यानी बेस्ट पैटर्न, और ऑब्वियसली स्ट्रांग भी है और ड्यूरेबल भी है। ये ज़्यादातर वहाँ यूज़ करते हैं हम लोग जहाँ पर दोनों तरफ एक्सपोज है। फॉर एग्जांपल अगर आप बाउंड्री वॉल बनाना है तो बाउंड्री वॉल दोनों तरफ एक्सपोज है, तो वहाँ पर दोनों तरफ सुंदरता चाहिए, एस्थेटिक अपीलिंग रहता है, तो डेकोरेटिव अपीयरेंस इसका काफ़ी अच्छा रहता है, राइट। और आपका जो है इसमें जो लोड बियरिंग स्ट्रक्चर्स में भी इसको यूज़ किया जाता है, गार्डन Walls में यूज़ किया जाता है, बाउंड्री Walls में इसको यूज़ किया जाता है और दोनों तरफ एक्सपोज वॉल में इसको यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बॉन्ड बता रहा हूँ, that is known as rat trap bond. अब रैट ट्रैप बॉन्ड ये जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड ब्रिक है 19 बाय 9 बाय 9, इसमें यूज़ नहीं होता है। बट जो हमारा पुराना एक स्टैंडर्ड चलता था that is 230 by 110 by 75 mm, ये वाला जो साइज का ब्रिक है जो कॉमनली अभी भी बहुत जगह पर बहुत ही कॉमनली अवेलेबल है, जिसको कि हम 9 इंच, 4.5 इंच और 3 इंच का ब्रिक भी बोलते हैं। तो इसमें जो है लंबाई इसकी 230 mm रहती है, चौड़ाई जो इसकी रहती है वो आपकी 110 mm रहती है और इसकी जो थिकनेस रहती है वो 75 mm रहती है। तो इस रैट ट्रैप बॉन्ड में हम लोग क्या करते हैं, जो थिकनेस वाला पार्ट है उसको वर्टिकल खड़ा कर देते हैं। 75 सेंटीमीटर जो है 75 सेंटीमीटर ऐसे खड़े में आ जाता है और आपका 110 सेंटीमीटर आड़े में आ जाता है और लंबाई में आपका 230 mm आ जाता है। तो इसमें क्या होता है, जब आप इधर आपका यूज कर रहे हो 110 mm और इधर आप यूज कर रहे हो योर 230 mm, यहाँ भी आप 230 mm यूज कर रहे हो, तो बीच में जो आपका गैप आ जाता है वो गैप जो है वो केविटी का काम करता है, राइट। इधर आप, क्योंकि इधर आपका जो थिकनेस इधर 75 mm हो गया, फिर इधर थिकनेस आपका 75 mm हो गया, तो बीच में अगेन वो एक 75 mm का गैप आपका क्रिएट हो जाता है, राइट। आपको फिगर में आपको ये अच्छे से क्लियरली दिखेगा। अब इससे हमको क्या दो बड़े फायदे हो जाते हैं। एक बड़ा फायदा तो होता है कि हमारा मटेरियल सेव हो जाता है। ब्रिक, ओनली ब्रिक ही ब्रिक का अगर हम देखें तो समथिंग 25% हमारा ब्रिक सेव हो जाता है, और जहां पर हम मोटार को अगर देखें तो 40% हमारा मोटार सेव हो जाता है। तो ये मटेरियल सेविंग हमारे इन टर्न हमारे प्रोजेक्ट को काफ़ी किफ़ायती बना देती है, काफ़ी कास्ट इफेक्टिव बना देती है, राइट। और दूसरा एक बड़ा फायदा क्या हो जाता है, ये हमको थर्मल इंसुलेशन का काम करता है। बीच में कैविटी जो क्रिएट हो जाती है तो बाहर का जो सर्दी गर्मी का प्रभाव हमारे अंदर वाले रहने वालों के ऊपर नहीं पड़ता। बाहर ज़्यादा सर्दी होगी, अंदर बट नेचुरल उससे 10 डिग्री टेम्परेचर ज़्यादा होगा। बाहर अगर टेम्परेचर 45 जा रहा हो तो अंदर बट नेचुरल टेम्परेचर आपका 35 के आसपास जाएगा। ये बहुत अच्छा हमारा थर्मल इंसुलेशन का काम करता है। और फिर साउंड इंसुलेशन का भी काम ये करता है कि आपकी आवाज़ जहाँ पर एकॉस्टिक वगैरह का यूज़ करना है वहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है। और एक तीसरा बड़ा फ़ायदा होता है कि जो हम लोग कंड्यूट्स लगाते हैं आपकी वायरिंग के लिए या फिर आपके प्लम्बिंग के लिए, वो इसमें गैप्स में आप आसानी से इनको प्रोवाइड कर सकते हो। तो इसमें रिपेयरिंग मेंटेनेंस काफ़ी कम आता है। इसकी एप्लीकेशन हर कहीं आप यूज़ कर सकते हो। रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, कमर्शियल बिल्डिंग्स में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, और obviously eco friendly building structure की तो फर्स्ट चॉइस है, क्योंकि काफ़ी एनर्जी एफिशिएंट मटेरियल टेक्निक है या काफ़ी एनर्जी एफिशिएंट Construction टेक्निक है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने जो ब्रिक Masonry Bonds में अलग अलग टाइप के Bonds यूज़ किए जाते हैं उसके बारे में पढ़ा, और जो उनके क्या एडवांटेजेस है, हर बॉन्ड के अलग अलग एडवांटेज है, हर बॉन्ड का अलग अलग पैटर्न है, हर बॉन्ड का अलग अलग अरेंजमेंट ऑफ ब्रिक्स है, और हर बॉन्ड की अलग अलग एप्लीकेशंस, इन सब के बारे में पढ़ा। अब हम अपने अगले लेक्चर्स में जो आपका खास पॉइंट आता है दो ब्रिक्स के बीच के जॉइंट का, उसके बारे में पढ़ेंगे। Thank you for watching.